आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Distinguish between the following, यहाँ पे बोला गया है कि डिफरेंस बिटवीन करने के लिए। तो क्वेश्चन है inland fishery and marine fishery, inland और marine fishery के बीच में डिफरेंस करने के लिए। तो फर्स्ट बात करते हैं inland fishery. ये एक ऐसा फिशरी होता है जहाँ पे यील्ड जो है या फिर कल्टीवेशन जो है वो फ्रेश वाटर या फिर हम कह सकते हैं कि ब्रैकिश वाटर में किया जाता है। और ब्रैकिश वाटर और फ्रेश वाटर जो है ये ऐसे वाटर्स होते हैं जो कि एक, अ, स्मॉल पॉन्ड या फिर रिवर्स में दिखाई देता है, या फिर रिवर्स या फिर पॉन्ड को ही कहा जाता है। वहीं पे अगर बात करें marine fishery की, तो यहाँ पे जो यील्ड था वो सी, अ, या फिर यील्ड होता है वो सी या फिर ओशन में किया जाता है, जहाँ पे फिशेस जो है वो पर्टिकुलरली सी या फिर ओशन से कल्टीवेट किए जाते हैं। वहीं पे नेक्स्ट पॉइंट अगर हम लोग लिखें तो फ्रेश वाटर फिशेस ऐसे फिशेस होते हैं जो कि सॉल्ट को यहाँ पे रेजिस्ट नहीं कर पाते हैं, कांट रेजिस्ट सॉल्ट हम लोग कह सकते हैं। लेकिन वहीं पे अगर हम लोग marine fishes को देखें तो यहाँ पे रेजिस्टेंस ऑफ सॉल्ट जो है ये बहुत ज़्यादा हाई होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग लिखें तो इनलैंड का एग्जाम्पल आता है रोहू या फिर कातला, लेकिन वहीं पे अगर marine fishes का बात करें तो यहाँ पे हो जाता है सैल्मन, या फिर अगर हम लोग कहें, कहें हिल्सा तो वो गलत नहीं होगा। तो यही हो जाता है करेक्ट फॉर्म ऑफ, अ, जो डिफरेंस है, और इसी को हम लिख लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।